दोस्तों, devang thapliyal एक हिमालयन एडवेंचरर है और kuntal joisher ने दो बार mount everest को स्केल किया है। दोनों ही एडवेंचरस हैं, दोनों ही आउटडोर्समैन हैं, दोनों ने ही बहुत ज़्यादा खतरा देखा है अपने एडवेंचर्स में और दूसरों की डेथ अप क्लोज देखी है। हमने इनके साथ इंडिविजुअल पॉडकास्ट तो कर ही लिया the ranveer show hindi पर, पर इस पॉडकास्ट में हम सिर्फ मौत और खतरे के बारे में बात करेंगे, क्योंकि ये दो चीज़ें ज़िंदगी के दो ऐसे हिस्से हैं जो आपको अपना खुद का कैरेक्टर रियलाइजेशन करवा देते हैं। इसका ये मतलब है इन चीज़ों को देखकर, खतरे को देखकर, मौत को देखकर, up close and personal to experience death, इससे आपकी सेल्फ अवेयरनेस ज़्यादा हो जाती है। आपका कैरेक्टर क्या है, आप किस तरह से सोचते हो, किस तरह से खतरे का सामना करते हो, ये आप सीखोगे इन दो एडवेंचरस से, devang thapliyal और Kuntal Joisher on the Ranveer show Hindi. The Ranveer show Hindi के एक बहुत ही स्पेशल एपिसोड पे मेरे दो भाइयों का स्वागत है, मेरे दो हिमालयन adventure भाइयों का स्वागत है, देवांग, कुंतल। आप दोनों के साथ एक इंडिविजुअल एपिसोड हो चुका है, अभी ये हमारा जॉइंट एपिसोड है, तो, अ, डायरेक्टली लेट्स जंप इन। आपकी एक नियर डेथ स्टोरी के बारे में सुनना है और फिर आपकी एक नियर डेथ स्टोरी के बारे में सुनना है, क्योंकि लोगों को पता नहीं कि हिमालयन डेंजर्स क्या-क्या हो, हो सकते हैं और बहुत सारी चीज़ों के बातें, बारे में बातें करेंगे, जैसे कि conspiracy theories, Himalayan secrets, Himalayan monsters, yeti, वो सब। पर पहले मौत के बारे में बात करते हैं।
I will start. तो ये 2015 की बात है and I was climbing Everest. ये मेरा दूसरा अटेम्प्ट था एवरेस्ट पे। तो पहले अटेम्प्ट में कैंसिल uh, हो गया था क्योंकि करीब 17 शेरपा लोगों की डेथ हो गई थी एंड हम कोई सेफ रूट नहीं फाइंड कर पा रहे थे पहाड़ के थ्रू, तो इसके लिए all the expeditions were cancelled. तो अभी मैं 2015 में वापस गया एवरेस्ट चढ़ने। सो एवरेस्ट पहुंच गया बेस कैंप और करीबन 10 दिन स्पेंड हो गए थे बेस कैंप पे। मैं एक बार ऊपर के कैंप पे भी जाके नीचे आ गया था and this was April twenty fifth, सुबह के करीबन ग्यारह पचपन हुए थे एंड हम सब you know dining tent पे बैठे थे, जैसे हम अभी you know सब इधर बैठे स्टोरीज you know exchange कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, फोटोज एक्सचेंज कर रहे थे, खाना खा रहे थे। I remember that day मेरे uh, ये ये शेरपा कुक ने मेरे लिए गिट्स का मसाला डोसा बनाया था, तो I was like super excited कि यार मसाला डोसा बेस कैंप पे मिल रहा है। तो खाना पीना खा के बैठा था and then suddenly the like the tent started shaking. तो I am like this seems weird, you know, ऐसे टेंट कभी शेक नहीं होता, you know glacier नीचे से कभी कभी you know क्रोक होता है, वो ऐसा you know reaction नहीं मिलता है इसका। And then within five ten seconds पूरा डाइनिंग टेंट शेक हो रहा था, लाइक वी ऑल न्यू कि एक अर्थक्वेक हो रहा है ये। सो हम क्विकली बाहर आए और हम you know सब ग्लेशियर पे खड़े थे एंड लाइक you know ये ग्लेशियर को अगर झूला समझो और ये झूला अगर एक साइड से दूसरे साइड हो रहा है ना, ऑलमोस्ट ऐसी फीलिंग आ रही थी पैर के नीचे।
एंड लाइक हम लोग जोक कर रहे थे कि अगर ग्लेशियर फट गया और हम अंदर चले गए, सब you know Hollywood movies में होता है वो पूरा ज़मीन फट, ऐसा कभी होता नहीं है रियल में, ग्लेशियर ऐसा कभी फटता नहीं है, बट ऐसा डर लग रहा था काइंड ऑफ। एंड देन करीबन like eighty, I would say seventy five eighty seconds earthquake चला और फिर बंद हो गया। और लाइक पाँच सेकेंड के लिए जैसे लाइक पिन ड्रॉप साइलेंस पूरे kind of you know base camp में। And then a huge boom, like जैसे कहीं दूर कहीं बॉम्ब ब्लास्ट हुआ सुनाई दिया। अब प्रॉब्लम क्या था वो दिन के, अ, एक लो क्लाउड सेट हो गया था बेस कैंप पे, जिसकी वजह से हम कोई भी पहाड़ नहीं देख पा रहे थे। लाइक एवरेस्ट कौन से साइड है, पुमोरी कौन से साइड है, मैं पता है कि ये ईस्ट है, मतलब एवरेस्ट यहाँ होगा, बट दिख कुछ नहीं रहा है। पीछे देखा ये पुमोरी है, बट दिख कुछ नहीं रहा है। सो आइडिया नहीं है कि क्या हो रहा है। और ये बॉम्ब ब्लास्ट का आवाज़ आ रहा है, तो हमें एक माइंड में पता है कि एवलांच आ रहा है कहीं से, बट समझ में नहीं आ रहा है कि एवलांच कहाँ से आ रहा है। तो खड़े हैं सब लोग एवरेस्ट की तरफ देख रहे हैं क्योंकि आवाज़ एवरेस्ट की तरफ से आ रहा है। एंड देन आई सी कि मेरे सामने का जो टीम है, एक इंडियन टीम था, पूना का टीम था, दो मेरे बहुत ही अच्छे फ्रेंड्स हैं, स्वराज और समीर, दोनों सामने खड़े थे और उनका पूरा टीम एवरेस्ट की तरफ भाग रहा है। मैं सोच रहा हूँ पागल हो गए क्या ये लोग, एवरेस्ट की तरफ से एवलांच आ रहा है, एवरेस्ट की तरफ क्यों भाग रहे हैं ये लोग? दैट्स व्हेन आई रियलाइज वो लोग पागल नहीं है, मैं पागल हूँ जो इधर एवरेस्ट की तरफ देख रहा हूँ। एंड देन आई रियलाइज कि एवलांच हमारे पीछे है। सो टर्नड अराउंड और सारा स्काई, पूरा स्काई एवलांच से भरा है, left of the sky to the right of the sky, जैसे कोई आइस और स्नो का सुनामी आ रहा है हमारे ऊपर, पूरा पूरा भर चुका है। एंड इन दैट मोमेंट ऐसा लग नहीं रहा था कि मैं मरूंगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी थी कि मैं मरूंगा। तो काइंड ऑफ मेरे तो यू नो कैसा था मालूम है कि अभी तो टिकट कट गई, अब you know kind of you know just said my last prayers and everything. And while I am joking about this, I will tell you कि मन में कैसा फील हो रहा था। एक साइड पे डेथ का तो फियर निकल चुका था कि मैं मरूंगा, क्योंकि मर सामने ही मौत है, ऐसे मैं भाग नहीं सकता हूँ कहाँ, right, it's three seconds away from you, left right कहीं भी भागो पूरा आने वाला है हमारी तरफ। But at the same time एक डीप सैडनेस था लाइफ में कि यार ख़त्म लाइफ इधर ही यार, ऐसे ही ख़त्म हो गया यार, इतना मेहनत किया, पहाड़ भी चढ़ने नहीं मिला, this is all finish now, we are dead. And three of us were there, मैं, एक जापानीज क्लाइंबर और एक जर्मन क्लाइंबर, और हम तीनों जाके उस मोमेंट में एक टेंट के पीछे जाके छुप गए। Now that I ever think about this, मैंने बोला वो पतला प्लास्टिक का टेंट क्या करने वाला था उस यू नो ऐसे बड़े सुनामी के बीच में। एंड तीनों जाके उस टेंट के पीछे छुपे और avalanche came and hit us really hard. और दस सेकंड के बाद मैं देख रहा हूँ अपने बॉडी पे कि दो इंच है स्नो मेरे बॉडी पे, तो यार ये तो आई हैव ऑलवेज हर्ड कि एवलांच में तो मैं पूरा ढक जाऊंगा, मैं एक दो तीन फीट स्नो के अंदर, ये क्या है मतलब, this doesn't feel like I am going to die in this avalanche.
एंड फिर दस सेकेंड हो गए और मैं सांस लेने की ट्राई कर रहा हूँ और सांस ही नहीं आ रही अंदर। मैं तीन चार बार खींच रहा हूँ, लगा है पहले पैनिक हो रहा हूँ मैं, let's just calm down, you know this panic mode से निकलो। सो आई कह रहा हूँ काम डाउन और सांस ले रहा हूँ अभी भी, कुछ आ ही नहीं रहा है अंदर। You know as if you know someone had taken a plastic bag, मेरे मुंह पे प्लास्टिक बैग रखी और कस के मारने की ट्राई कर रहा है मुझे। तो मेरे को समझ में नहीं आ रहा है पूरा यू नो ये हो रहा है। And then in in that moment जो मेरे बाजू वाला क्लाइंबर था, a German climber named Jost Kabush, he get he is like really amazing climber. पिछले साल वो विंटर में एवरेस्ट अकेले चढ़ने की ट्राई कर रहा था। तो वो बंदा मेरे नेक्स्ट साइड में था और उसने अपना जैकेट ओपन किया और उसने बोला Kuntal you can come inside my jacket and breathe. तो मेरे जैकेट में आके तुम सांस लो अभी। तो I went inside his jacket and like took, I am like this what the heck, like you know like it's almost as if एक you know बच्चा बॉर्न होता है तो कैसे यू नो पहले सांस आती है, like you feel like oh I am alive. So वैसी काइंड ऑफ फीलिंग आई उसके जैकेट के अंदर and I could you know see that he was also kind of breathing inside his jacket, like ambient pockets of air थे उसके जैकेट के अंदर, but otherwise you are covered by like you know एक वो जो ये कैसा था, ये रियल एवलांच नहीं था, ये एवलांच का जो आफ्टर शॉक होता है, जो बड़ा एक आफ्टर शॉक एक you know rip apart करता है, almost like a bomb blast rip करता है उस एरिया को। तो हम उस आफ्टर शॉक के बीच में थे। लाइक यू नो समझो अगर तुमने एक हिट का बॉटल ले लिया और इस रूम में अगर मैंने हिट मार दिया पूरा तो कोई सांस नहीं ले पाएगा उसमें। तो काइंड ऑफ ऐसा सिचुएशन बन गया था उस टाइम में और हम कोई सांस नहीं ले पा रहे थे।
मतलब वो हवा भारी थी।
It was kind of filled with that after, like I don't know what it's called, but वो एक एवलांच का ही वो पार्ट्स यू नो एयर में थे पूरे।
स्नो ऊपर चल जाता है और वो पूरे विंड में there is a lot of haze, so even you are breathing वो इतना हैवी है कि you would not be able to take the air particles जो एयर में मिलेंगी नहीं, बिकॉज इट्स मोस्टली हेज और उतना थिक है कि you won't get the breath that your heart, that your lungs has to go through and everything.
हे रे मिलेंगे, ठीक है।
तो मतलब for one breath like I am taking right now, वहाँ पे मेरे ख्याल से टेन चाहिए उस एनवायरनमेंट में उतना अमाउंट ऑफ लंग्स में हमारे भरने के लिए।
हम्म।
तो kind of in that situation, and luckily this guy had the presence of mind to you know detect the situation, तो उसने वो कर दिया। एंड फिर लकीली आई थिंक ढाई मिनट तक ये सब हो रहा था and then we kind of said okay great. First thing we did is we kind of भाग के एक हाई ग्राउंड लिया, देखा तो लिटरली अगर तुम बिफोर और आफ्टर पिक्चर करो बेस कैंप का, तो बिफोर एक यू नो टेंटेड सिटी, बारह सौ तेरह सौ लोग लोग रह रहे, इतने सारे टेंट्स। आफ्टर पिक्चर करो फ्लैट ग्राउंड, कुछ बचा नहीं है बेस कैंप पे। फिफ्टी फीट दूर हमारे से फिफ्टी फीट दूर एक कैंप था, एक छोटा एक हम्प था ग्लेशियर का जिसके पीछे उनका कैंप साइट था। उस कैंप साइट में से करीबन पाँच लोग मर गए एंड सारी की सारी deaths were not deaths because they got buried under snow, but सब ट्रॉमा डेथ्स थी। जैसे कोई literally just got airborne and got thrown away for like half a kilometre, गिर गया snow you know ice boulder field या कहीं भी जाके, and other people were just hit by massive boulders, they were just instantly killed. तो 21 लोग मरे बेस कैंप पे, ऑलमोस्ट 100 लोग इंजर हो गए थे। और I remember कि हम मेडिकल टेंट में गए थे क्योंकि हमारा पूरे कैंप साइट में से किचन टेंट स्टैंडिंग था, क्योंकि अंदर छः शेरपा थे जो लोग किचन टेंट को ऐसे पकड़ के खड़े थे। चार बड़े बड़े होल थे किचन टेंट के अंदर, सो प्रॉबेबली मैसिव पत्थर यू नो फट के आए थे या कुछ तो फट यू नो हुआ था, ऐसे पे खड़े थे वो लोग। किचन टेंट वाज स्टैंडिंग, एक स्टव हम लोग जला पाए, थोड़ा पानी बना पाए। We said ना हमारे पास कुछ है कि हम किसी की हेल्प कर सकते, ना हम लोग ट्रेंड रेस्क्यूड प्रोफेशनल्स है या कि यू नो हम जाके कहीं आ, कोई you know stretcher बना के दे या you know we are none, हम लोग डॉक्टर्स भी नहीं थे, तो ऐसा कोई हम हेल्प नहीं कर सकते थे अदर देन सेइंग कि हमारे पास ये थोड़ी एक्स्ट्रा मेडिकल सप्लाईज है और हमारे पास थोड़ी पानी की बॉटल्स है। और ये मेजर चीज़ें होती है जो outside of rescue professionals and ये सारी हेल्प के लोगों को पानी की बहुत ज़रूरत पड़ती है ऐसे टाइम में, तो हम वो सब लेके गए और वो सब हम देने गए। तो I remember के मतलब ऐसा लग रहा था जैसे तुम किसी वॉर जोन के अंदर आ गए हो, सब you know लाशें आ रही है, यहाँ से you know कोई टूटा हुआ हाथ लेके आ रहा है, कोई टूटा हुआ पैर लेके आ रहा है, कोई you know टूटा हुआ लाइक मुंह लेके आ रहा है, लाइक मुंह में इतने बड़े बड़े लाइक you know फट के ओपन हो गया है वैसे। तो अब ये सब देखते हो, I mean it was a tough situation. And हमारे पास सैटेलाइट फ़ोन भी था उस टाइम पे, तो हमने सैटेलाइट फ़ोन से luckily we were able to establish connection with Kathmandu and right away initial estimates were के आठ दस हज़ार लोग मर गए एंड करीबन you know half a like half a million probably, मतलब पाँच लाख लोग रास्ते पे आ गए, लाइक सबके घर वर टूट गए। तो राइट अवे एक आइडिया आ गया था कि ये बहुत बड़ा ट्रेजेडी है and kind of in my opinion एक पचास फीट के डिफरेंस के वजह से I am sitting here and talk telling the story to you that if I was just on the 50 feet in the right in that camp, possibly badly injured या फिर मर गया होता, दोनों में से एक कुछ होता।
hmm.
सो, एक काइंड ऑफ मेरा तो you know like नज़रिया बदल गया लाइफ के देखने के बारे में, क्योंकि I feel के उस दिन के बाद every single second that I have spent in this life is a bonus for me, is my second life. क्योंकि मैं मैंने तो मेरे प्रेयर्स बोल लिए थे उस दिन में, मैंने तो you know हाथ वाथ जोड़ के <laughs> यू नो चलो अभी तो निकले अपनी यू नो टिकट विकेट सब निकल गया अभी done. But then to kind of come alive out of this, I kind of you know I am grateful that I'm alive and I'm grateful that I get to still chase my passions, chase my dreams. तो But unfortunately what happened in Nepal and उसके बाद जो काफ़ी सारा you know इतना लाइक डिस्ट्रक्शन और ये सब हुआ, I and my Sherpa were very clear. My Sherpa, I was a civilian team leader of that team and मेरा Sherpa was the sirdar of the team, so he was like the big boss of the team. And दोनों के बीच में क्लियर अंडरस्टैंडिंग थी, ये पहाड़ नहीं चढ़ना है इस साल, डन, यहाँ से निकलो। The Sherpa team needs to be with their family in the time of their need. तो दोनों के बीच में बहुत सुपर क्लैरिटी थी and thankfully 99% of the teams at the base camp made their own decisions and they went home. Uh, and, uh, I think all expeditions that year were cancelled in the mountains, uh, in the Himalaya of Nepal and the Himalaya of Tibet. And, um, yeah, I'm again, as I said, just grateful to be alive and, uh, here and sharing my story. Um, that's all I can say.
Man, intense. <laughs> Um, हमारे, हमारा जो पिछला पॉडकास्ट हुआ था देवांग के साथ, उन्होंने भी यही कहा कि उन्होंने डेथ को इतने करीबी से देख लिया कि now he is got a second life, उनकी सेकंड इनिंग्स है। आई थिंक इनके साथ दो तीन बार हुआ है ऐसे। एक वो जो आपने लेपर्ड की स्टोरी बोली थी पिछले पॉडकास्ट में, पर एक और बार आपके साथ भी कुछ माउंटेन क्लाइंबिंग में भी हुआ।
मुझे अभी जब मैं आपको सुन रहा था तो मैं उस जोन में चला गया कि फर्स्ट टाइम जब सुनामी आया था ना, हम्म। हमें पता नहीं, मुझे तो पता नहीं था कि सुनामी स्पेल भी कैसे करते हैं, मुझको नहीं पता था। और हम लोग बीच में थे, पापा हमको वेकेशन में लेके गए थे, हम बीच में मस्ती कर रहे हैं, ऐसा कुछ है नहीं, और एक लाइफ गार्ड आके बोल रहा है कि इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। तो हमने बोला क्या हो गया यार, इतना ब-, बड़ी मुश्किल से मैं साउथ जा रखा था, for North Indian to be a South India एक बड़ी चीज़ थी मेरे टाइम पे, क्योंकि 4 दिन लग जाते थे, फ्लाइट इतनी ज़्यादा चलती नहीं थी, 3 डेज से हम ट्रेन से होके गए, अच्छा था, वेकेशन चल रहा था। एंड वहाँ अंदर घूम रहे हैं फिर रहे हैं, उसके बाद यार पानी बढ़ने में लगा है और स्विमिंग भी नहीं आती, और मैं घुसा हुआ अंदर पानी के और मैं डूब गया हूँ। मतलब उस दिन से मेरा फेयर ऑफ वाटर बढ़ने लग गया। वो पहला, वो पहला दिन था जब मुझे फेयर ऑफ वाटर फील हुआ। और मैं अपने अगल बगल देख रहा हूँ, मम्मी पापा नहीं दिख रहे, मम्मी पापा नहीं दिख रहे, मतलब मैं तो गया, मैं, मैं वो डर पहले आ गया, उसके फिर पानी का डर और आ गया। और जैसे कैसे करके कोई आदमी आया, उसने हेल्प करके मुझे बाहर निकाला, मैं आया, मैंने चल ठीक है ये जो भी था। तो अभी आपको सुनते हुए मैंने ये रियलाइज़ किया था यार कि जब मैं इतने सारी सिचुएशंस में आया हूँ ना, उस दिन मैं ज़्यादा अलाइव फील हुआ हूँ। हर एक सिचुएशन में जब इतना घुस गया था, उसके बाद फिर मैं घर आया तो पता चला कि यार सुनामी आया है और पूरे कोस्टल वॉश आउट हो गए और इतने सारे लोग मर गए, और मम्मी मुझे बोल रही है यार हम तो बहुत लकी हैं, ये है वो है। और मैं उस दिन यही सोच रहा हूँ, छोटे बच्चे सेवन सिक्स सेवन क्लास में था मैं, कि यार स्विमिंग आनी बहुत ज़रूरी है <laughs> क्योंकि अगर स्विमिंग नहीं आई तो ये पता नहीं, तो मैं तो अपने आप को नहीं बचा, मैं किसी और को क्या बचाऊंगा, मैं खुद को नहीं बचा सकता। उस टाइम पे कोई क्लैरिटी भी नहीं थी कि आ, आ, मैं आउटडोर्स में अपना करियर इस्टेब्लिश करूँगा। तो वो फर्स्ट टाइम था कि मैंने देखा था कि ओके कुछ ऐसा हो सकता है जिसमें आपकी जान ही जा सकती है यार, आपको पता नहीं अगले दिन क्या होने वाला है। अभी रिसेंटली मैं, अ, अराउंड फेब मैं कयाकिंग कर रहा था, तो कयाकिंग में जो कर रहा था, हमारा प्लान था कि we will be doing it अलकनंदा रिवर में और रुद्रप्रयाग के पास। हम जब वहाँ पे थे, मैं और मेरा दोस्त कायाकिंग कर रहे थे, हमको एक टेक्स्ट आया, एक वीडियो फॉरवर्ड हुआ कि यार अलकनंदा रिवर वॉश्ड आउट हो गई है और वहाँ पे एक डैम फट गया था और बहुत सारा मैसिव लॉस हुआ है। तो हम एक दूसरे को देख रहे हैं यार कि इस टाइम पे हम लोगों ने वहाँ पे होना था और वहाँ पे हमने कयाकिंग करनी हो, कर रहे थे। हमारा पता नहीं क्यों हमने ये डिसाइड किया कि यार वहाँ नहीं करते, समर है इस टाइम पे, मतलब फेब टाइम पे थोड़ा ज़्यादा कम गर्म होगा साउथ में, तो हम साउथ जाते हैं। तो उस दिन मैंने वो फिर ना एक किसी के साथ शेयर किया कि यार हम इस टाइम पे गए थे भाई, वहाँ पे तो कोई रेस्क्यू वेस्क्यू कुछ नहीं होना था, एकदम आया बाढ़ and it will take us away. और उसमें मौत इसलिए नहीं होगी कि स्विमिंग आती नहीं आती, अगर स्विमिंग आती भी है उस टाइम तक सीख भी लिया था, लेकिन वो पत्थरों से जो टकराते हैं उसमें आपका गया एक one collision with your head and you are gone, your body is smash like anything and आधा पार्ट उधर आधा पार्ट उधर। तो we were looking at each other like यार अभी ना कितना अच्छा है ना यार कि मतलब हम जिंदा हैं यार, अभी हम वहाँ पे नहीं थे, अभी बता तुझे करना क्या है, अगर तू अभी मर गया होता तो ये क्या क्या चीज़ें करनी थी। We both looked at each other and it was a kind of constructive conversation we had कि वो क्या क्या चीज़ें लिखना भी यार कर देते हैं उनको, why are we waiting for some other day, जो भी करना है वो करते हैं ना। तो इट वाज बिकॉज वो मैं ना फीलिंग शेयर कर रहा था किसी के साथ। तो ये दो इंसिडेंट्स हुए। अभी मोस्ट ऑफ टाइम मैंने अपने आप को डेंजर में इंटेंशनली डाला है, ये सोचते हुए नहीं कि यार कि मैं मेरे साथ कुछ हो जाएगा। अ, आपको मैं भी पांगरचूला बता रहा था, तो पांगरचूला में 2017 में एक टीम लीड कर रहा था। उसमें क्या हुआ कि जो सिक्स्थ मेंबर था टीम का, उनका ड्रॉप हुआ और वो नीचे फिसलने लगी, रोप अप नहीं थे कोई, और मेरे पास सिर्फ आइस एक्स थी, वो नीचे आने लगे। तो विदाउट एनी सेकेंड थॉट मैं मैं कूद गया उनको बचाने के लिए। अब उसमें कुछ दो चीज़ें हो सकती थी, तो फर्स्ट कि बोथ ऑफ अस हम बच जाएंगे, second if we will go will go together only. तो हम गए, तो जब उनको पकड़ा, मतलब she is going down and held her hand, और फिर मैंने आइस एक्स मारा and then we both are going down because she was, her weight was more than mine. तो वो जो वेलोसिटी से आ रही थी उस और ग्रेविटी के साथ साथ she was also taking me down. तो पीछे से इतने में उनका पर हमने कम कर दिया, like as she is going down in that ridge. अब वहाँ से जो फॉल है वो ऐसा है कि अगर आप नीचे गए तो यू जितना नीचे आते रहोगे उतना आपका एक्सेलरेशन बढ़ता रहेगा और, और स्पीड तेज होते होते नीचे पहुंचोगे बॉडी नहीं मिलने वाली, ऐसा वो फॉल है वहाँ से। तो जब वो गिरी वहाँ से, इतना सब कुछ मेरे माइंड ने उतने टाइम में कैलकुलेट कर लिया था कि अगर ये यहाँ से गई तो कहाँ गई किसी को नहीं पता। विदाउट सेकंड थॉट मैं कूद गया और वो आइस एक्स पकड़ के I was holding her. Now अब हम दोनों साथ में जा रहे हैं और वो थॉट और एग्रीवेट हो रहा है कि अभी हो गए होने क्या वाला है। और ये पूरा जो चल रहा है ना ट्वेंटी सेकंड में रैप अप हो गया था पूरा इवेंट।
तो जब हम दोनों जा रहे थे, लेकिन एक चीज़ ये हुई कि उनकी एक्सेलरेशन कम हो गया बिकॉज ऑफ आइस एक्स जो यहाँ पे हमको ब्रेक दे रहा था। इतने में पीछे नीचे से जब हम नीचे आ रहे थे तो एक person ran from here and came here to हमें ब्रेक करने के लिए। तो उस टाइम पे मैंने काइंड ऑफ एक ना फुलिश चीज़ करी थी कि मेरे पास कोई सेफ्टी गियर नहीं है, मैं खुद एंकर्ड नहीं हूँ और कोई रोप नहीं है हमारे पास, और एक आदमी जा रहा है, शायद दो, दो विक्टिम हो जाते हैं वहाँ पे, है ना। बट मैं, मैं मतलब उस टाइम पे मैं डेथ, मतलब मेरे साथ ऑलरेडी इतने सारे इंसिडेंट्स हो गए थे लाइफ में कि मैंने सोचा नहीं कि अभी मैं जो काम कर रहा हूँ, my work is to keep all these people safe, वो मेरी प्रायोरिटी है। मैंने ना जब भी I give a briefing to people, मैं सब, सब लोगों के एक, एक पहाड़ चढ़ते टाइम सब लोगों का एक कॉमन सी चीज़ होती है यार कि आप पहाड़ चढ़ने आए हैं, they have spent quite a lot. Second thing, time निकाल के आते हैं, they investment of time, they investment of lot of energy, ये सब चीज़ें जब इन्वेस्ट करता है इंसान to climb a mountain, and once he is climbing that mountain, हमारा माइंड ना बहुत नैरो माइंडेड हो जाता है। We can think about a lot of things at the same time, but our mind at that point of time it's thinking about one thing, to be at the top. सब ऊपर पहुंचना है पहाड़ के, बाय टस और बाय मस, आपको बस पहुंचना है ऊपर, चाहे आप, आपको सारा जोर लगाना है, आपने इतनी सारी मेहनत करी है, you reflect it over and over again, you think about all the efforts that you gone through, तो आपका माइंड ना, you can think about a lot of things, it can think about things which has to be concerned about safety things and all and all, लेकिन you push all those things aside, you think about one thing कि यार मैंने बस ऊपर चढ़ना है और मुझे वहाँ पहुँचना है बाय हुक और बाय क्रुक। तो ये जब एक माइंडसेट है और लोग जब ऊपर बढ़ रहे हैं, और मैं सबसे पहले प्रॉमिस कर देता हूँ लोगों को कि यार my responsibility is not to take you up, my responsibility is to bring you down safe. In in these two there is a big difference कि ऊपर जाके नीचे आना is the most prior thing. आप ऊपर पहुंच के, मतलब most of the incident happen and Everest most of all, कि लोग ऊपर पहुंच तो जाते हैं और एनी समिट, लेकिन वहां से जो नीचे का रास्ता है आने का, क्योंकि आपने ना उस टाइम पे अपने आप को इतना पुश कर दिया कि नीचे आते टाइम भी आपको एनर्जी चाहिए, तो आप इतना अपने आप को कर देते हो, एग्जॉस्ट कर देते हो कि your body gives up. And वो एक चीज़ मेरे, मतलब ये ना मेरा ना एक विजडम डेवलप हुआ था उस टाइम पे, वो two things which is sensibility and desire. I started debating on that कि व्हाट, मतलब I am not saying anything is wrong, sensibility is also right and desire is also right. I have a desire to climb that mountain, I have to climb it irrespective कि मैं उसके लिए प्रिपेयर्ड हूँ नहीं हूँ, मेरे पास गियर्स है नहीं है, पर मेरे पास डिजायर इतना स्ट्रॉन्ग है कि मुझे करना है तो मैं चढ़ूंगा। और सेंसिबिलिटी ये है कि यार मेरे पास इसी बात को मैं सेंसिबिलिटी के तौर पे सोचूं तो मेरे पास यार गियर नहीं है, मेरे पास इक्विपमेंट नहीं है, मैं प्रिपेयर्ड तो हूँ पर मैं क्या कर पाऊंगा। तो that is my sensibility thing कि ओके वेदर भी खराब हो रहा है तो I will be sensible and I return back. What you did over that, that was your sensi-, you being sensible कि यार नीचे चलते हैं। एंड अगेन कि कोई कुछ सही नहीं है, मतलब both of these are right at that point of time, whichever you choose. तो उस टाइम पे ये मेरा एक सेंसिबल डिसीजन था कि जंपिंग वाला तो छोड़ो, but then it was my desire कि फर्स्ट ऑफ ऑल कि पूरी टीम को ऊपर लेके जाना है। I could have easily stop that person कि नहीं, uh, because of this reason I will not take you up, I will just take the people who are efficient enough to climb that entire mountain. तो आई टुक दैट डिसीजन कि नहीं यार आप चलो ऊपर, but then when this thing happened there was no second thought, nothing given. I decided कि okay if I have to go down, I will go down while doing what my profession is. If I am dying at this point of time while saving someone and that life, तो ठीक है, I am accepting it. तो without giving second thought I jumped and वो बच गए। तो उस टाइम पे भी I was very much alive, मतलब मैं ना अपना सब कुछ फील कर रहा था, अपने धड़-, धड़कने फील कर रहा था, उनका हाथ और कित-, वो हाथ कितना ज़्यादा स्लिप हो रहा है वो सब चीज़ें फील कर रहा था। वो, वो कितना स्लिप होते हैं, मेरे फेयर भी आ रहा है कि अगर ये अब इतना ज़्यादा और स्लिप हो गया तो ये और नीचे चली जाएंगी, ये कितना ग्रिप बना के रख रहा है। तो मैं इतना ज़्यादा लाइव हो गया था कि I could, I was feeling everything. And ये एक because you were speaking about it, तो आई रियलाइज दिस अभी it was more of like a reflection कि जितना जब वो एक मोमेंट आ जाता है ना उस टाइम पे आप सबसे ज़्यादा लाइव हो जाते हो, मतलब आपको और किसी चीज़ से मतलब नहीं है, you are what you are at the moment, feeling present like anything. तो या <laughs> अलॉन्ग द सेम लाइन्स, तो ये, ये कुछ चीज़ें हुई हैं। उसके बाद एनिमल्स के साथ तो बहुत सारे इंसिडेंट हुए, तो जो आपको मैंने अभी इससे पहले बताया कि मतलब आ गया तो ठीक है यार, you want to have me, ठीक है आप ले लो, बट मैं नीचे नहीं देखूंगा। तो हाँ, द अदर वन वाज कि, uh, एक बॉडी लेके जा रहे हैं, and it took us, took us four days to bring that body down to a civilization. और एक सिविलाइजेशन में आया भी तो फिर, uh, पिकअप नहीं हो पा रहा है, हेली पिकअप नहीं हो पा रहा है because of the weather and all. तो उसमें भी like we are prepared for the worst, and the worst is कि अभी तो आप एक विक्टिम ले जा रहे हो, a person who is suffering. Later on second stage होगी कि आप ना पर्सन ले रहे हो, you are taking a dead body, और to live with that thing कि you are carrying an alive person and later it turn on to be body, you are bringing a body down, पूरा माइंड शिफ्ट हो जाता है to live with that thing forever. तो या I have been fortunate enough कि कुछ ऐसी दुर्घटना नहीं हुई। आई वाज ब्रिंगिंग समवन जो या तो ऑलरेडी डेड था, if someone died around, like not died but कोई विक्टिम को कुछ कोई, कोई केस हो गया तो fortunate enough to bring them down to the doctor and let doctor take care of it. तो या
I think death changes you, seeing death on any quarters, क्योंकि सिटी में रहकर आप इतनी डेथ देखते नहीं, पर on adventures like you boys just it changes you as a person यार।
मैं Instagram में गुड मॉर्निंग के साथ एक कोट डालने लगा हूँ उस दिन के बाद से कि every day above the earth is a good day, no matter what. And I have read this before but I haven't felt the intensity जो इस चीज़ की है ना, उतना, उतना डीपली मैंने फील नहीं किया था जितना मैं ये रुद्रप्रयाग वाली चीज़ के बाद से मैंने फील किया। अपने दोस्त को बोला कि लिस्ट बना कि भाई हमने क्या क्या चीज़ें करनी है जो नहीं रह गई। अभी तो हम तो, हम तो स्मैश्ड आउट थे, हमारा तो क्या क्या हो रहा होता, people would have been crying और क्या क्या नहीं चल रहा होता। तो ये तो बल्कि हम दूर हैं, and then we are still thinking about it कि यार every day of the ground is a good day, ढंग से जी लो ना, जो करना है कर लो।
Right, and you know just इसके पॉइंट को फॉलो करते हुए कि कभी-कभी हम कॉन्स्टेंटली सोचते रहते हैं, अरे ये मेरा ड्रीम है, आ, मुझे वर्ल्ड ट्रैवल करना है, मुझे ये करना है, मुझे ये करना है, बट मैं सिक्सटी ईयर्स में करूँगा। You know, typical you know mindset है।
<laughs>
And again thinking about what he said, यार उस दिन जब भी मैं बेस कैंप में था और वो बड़ा सुनामी था, तभी तो नेक्स्ट मोमेंट भी श्योरिटी नहीं था मेरा। फॉरगेट सिक्सटी ईयर्स का, सिक्सटी ईयर्स का तो कैलकुलेशन ही नहीं था उस टाइम में। It was a calculation of just next moments, next few seconds. तो I feel one of my learnings उस दिन था कि boss, whatever your dreams are, whatever your passions are, they have to be chased now, not tomorrow, not day after, not day after after, not sixty years later. जो भी करना है अभी करना है, नो टाइम वेस्ट नहीं करना है। You know second life मिला है, जो करना है अभी करो। And given the fact that so many of us lead very privileged lives, इसीलिए मुझे लगा कि यार अगर हम प्रिविलेज लाइफ जी रहे हैं और फिर भी हम हमारे ड्रीम्स को नहीं चेस कर रहे और कंप्लेनिंग में लाइफ you know spend कर देते हैं, I think that's not, it's not just to life itself is, is what I think.
Hundred percent.
Near to death जो एक्सपीरियंस है और बीइंग अलाइव जो एक्सपीरियंस है, वो जब मतलब एक बार इतना ज़्यादा देख लिया ना, उसके बाद मुझे लगता है उस, उस मोमेंट को मैंने काफ़ी ज़्यादा पीछे पुश कर दिया है।
हम्म।
तो अगर मुझे यहाँ पे लगता था कि मेरा अभी आ गया है, तो मैंने उसको ना काफ़ी ऊपर पुश कर दिया है बार को कि इतना तो देख लिया है, इतना मेरे हार्ट ने महसूस कर लिया है। And I am sure most of the time आपको पता होगा कि यार एक्सीडेंट होता है उसके बाद लोग ना हार्ट अटैक से ज़्यादा मर जाते हैं रादर देन कोई कुछ चीज़ें आना। मतलब जैसे बॉडी ड्राउन हो रही है, ठीक है, आपने वहाँ पे हिम्मत हार दी या फिर आपको, आपको लग रहा है कि यार आप निकल ही नहीं पाओगे, तो आपने वैसी गिव अप कर दिया एंड वो that had happened.
Give up कर दिया।
ये मतलब मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे एक इंसिडेंट याद आया कि एक ना एक छोटी सी गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ एंड then there वो थ्री पीपल जो उसके अंदर ही अंदर फंस गए थे। और मैं बाइक में, लॉकडाउन टाइम्स की बात है, मैं बाइक में आ रहा था। अब मैंने वो गाड़ी देखी, अब सबसे पहले ख्याल तो ये आया कि यार कॉल करना है एक सौ आठ, एक सौ नंबर बुला दो, तो मैं वो कॉल कर रहा हूँ while I am going down. तो एक सौ आठ में फ़ोन करके बताया कि भाई ऐसा ऐसा है, लोकेशन उन्होंने पूछी। अब लोकेशन मैंने बोला कि यार ये, ये इस टाउन से इस टाउन के बीच में आप आओ, आपको कहीं पे ये ऊपर दिखेगा, वहाँ से आप नीचे आ जाओ, क्योंकि वो आप उसको फिगर आउट नहीं कर पाओगे। मतलब this was my से कि आपने ना इस रास्ते में हमको ढूंढना है। अब उस टाइम पे ये था यार गाड़ी पलटी हुई है, अब वो ऐसे एज में भी है कि यार पेड़ अगर वो टूट गया तो वो गाड़ी ऐसे चल जाएगी नीचे। अब इतना सब कुछ हो गया है, इतना सब कुछ देख लिया है कि यार अगर मैं फर्स्ट टाइम ही कर रहा होता तो शायद मैं जाता नहीं, मैं एक सौ आठ बुला के सौ नंबर बुला के वेट करता कि यार वो लोग आके करने दो। बट अपनी उससे पहले ही मैंने जब इतना सब कुछ देख लिया था कि कोई विदाउट अ डाउट कोई था ही नहीं कि जाना है, लड़कों को निकालना है, गाड़ी गई तो यार तीन लोग गए, तो गेट खोल के उनको निकाल रहा हूँ, सब कुछ कर रहा हूँ, तो दो आए बाहर, लास्ट वाले के जब निकालने लगा ना तो उसमें गाड़ी काफ़ी स्लिप होने लग गई थी।
अब ये दो मुझे बोल रहे हैं कि भाई साहब भाई साहब वो हमारा भाई है साथ में, उसको भी करना है करना है। तो मैंने बोला यार आप भी मतलब एक को मैं उठा के लेके आया तो he was not able to walk, तो उसको ऊपर लाने में काफ़ी टाइम वेस्ट हो रहा था, कोई जनता भी नहीं है आसपास। अब उसको पूरा रोड तक छोड़ा, पानी वानी देखा तो उसने वो मतलब थोड़ा अनकॉन्शियस टाइप का है। मैंने बोला चल ठीक है, लेकिन ही वॉज गुड इनफ कि मतलब मेरे साथ उसका जो बॉडी वेट था उससे पता चल रहा था कि यार ठीक है, it's, it's not that bad, कोई हेड इंजरी भी नहीं है। तो फिर मैं नीचे आया वापस, तो सेकंड पर्सन ने अपने आप को ऑलरेडी गाड़ी से बाहर निकाल दिया था। लेकिन इतना मैं देख रहा था कि यार गाड़ी ना बहुत ज़्यादा अन-, और नीचे जाने में लगी है, पीछे से वो जो, अ, जब कोई चीज़ जाती है ना नीचे तो रास्ता बनाते हुए ऐसे मिट्टी कर, कर देती है ना खाली, तो वो नीचे नीचे जाने में लगा हुआ था। तो मैं जब सेकंड टाइम गया नीचे तो वो सेकंड वाले ने अपने आप को ऑलरेडी निकाल दिया था, तो बिकॉज ऑफ हिज हेल्प हमने फिर उस वाले को निकाला जो आगे बैठा था, जो ड्राइव कर रहा था। और उसको निकालने में काफ़ी टफ था क्योंकि वो दरवाज़ा बंद ऐसे हो रखा था कि खुल नहीं रहा था। अब नाउ हमने इधर वाली साइड से उनको निकालने की कोशिश करी, नि-, जैसे ही निकाला हम तीनों ऊपर आए, इतने में गाड़ी और नीचे चली गई, मतलब पूरी नीचे तो नहीं गई खाई के, बट थोड़ा सा नीचे करके थोड़ा सा गिर गई। अब वेट नहीं था तो इसलिए ज़्यादा नीचे गई नहीं, बट अगर वेट होता तो फिर वो जाती तो फिर नदी में चल जाती नीचे। अब इस टाइम पे क्या हुआ, एक चीज़ रियलाइज़ हुई कि यार शाई नहीं करना, अगर कोई, कोई जा, कोई किसी के एकदम एक्सपीरियंस हो रखा है, अगर वहाँ पे वो लोग अपने आप की मदद नहीं करेंगे तो कहाँ से कुछ हो पाता। और उन लोगों के लिए, उनके पेरेंट्स के लिए अभी उनको ऐसा लगता है कि मैंने उन लोगों को कुछ दूसरी ज़िंदगी दी है, लेकिन मुझे लगता ऐसा नहीं है। वहाँ पे मैं बस सही टाइम पे पहुँच गया और वो फोटो मुझे खींचनी थी, उसके लिए चक्कर से वो दिख गया मुझको, तो वहाँ पहुँच के उनको निकाला और गाड़ी थोड़ी सी नीचे गई। बट एक ना बॉन्ड डेवलप हो गया इन लड़कों के साथ, जो ये तीन लड़के थे, आ, थोड़ा सा ड्रंक थे, तो ड्रंक होके एकदम ड्राइव वाइव नहीं करना, बट एनीवे जो एक बॉन्ड डेवलप ऐसा हो गया कि यार वो एक्सट्रीम आपने अगर किसी टीम के साथ देखा है या किसी इंडिविजुअल के साथ शेयर करा है वो मोमेंट जब चीज़ें चली गई उधर से उधर, तो वो ना आपके बडीज़ बन जाते हैं, नो मैटर आपका उनके साथ कोई भी बॉन्ड है, अगर आपने वो एक्सपीरियंस साथ में शेयर किया है।
राइट, कंप्लीटली अग्री, क्योंकि जो सेम यॉश जो मेरे बाजू में था एंड ही उसने अपना जैकेट ओपन करके मुझे अंदर आके सांस लेने दी, तो आई लिटरली कंसिडर कि Yosh give me a second life. तो मेरे लिए तो यू नो जो आपने उन you know लड़कों के लिए किया, तो मेरे लिए भी सेम यॉश ने वो किया। गिवन द सिचुएशन, एक इतने बड़े एवलांच के अंदर, इतने बड़े अर्थक्वेक के अंदर उसको मेरी जान बचाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। He could have just said कि यार मैं तो मेरी जान बचाऊंगा, मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, बाकी आजू बाजू में लोग मरे ना मरे, कि मुझे कोई प्रेजेंस ऑफ माइंड दिखाना है कि you know मुझे कुंतल को भी बोलना है तो मेरे जैकेट के अंदर आ। और अगले साइड में उस दूसरा जापानीज माउंटेनियर भी था जो भी उसके जैकेट में जाके सांस ले रहा था, कोई करने की ज़रूरत नहीं थी उसको, फिर भी उसने किया। सो कंप्लीटली अग्री विद जो इन्होंने कहा कि शाय मत करो, अगर आप उस सिचुएशन में हो जहां आप किसी की जान को बचा सकते हो तो जाओ, करो, लाइक डोंट शाय अवे। या hundred percent one zero one one zero को फ़ोन करो या जो भी वन जीरो एट है उसको फ़ोन करो, ना नहीं बोल रहा हूँ, बट अगर आपके पास वो है Like if you are trained in a certain way और if you feel confident तो जाओ, बचाओ उनकी जान।
और एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ हमको पढ़ाई जाती है स्कूल में कि before you are helping someone, no, first thing, first rule is thumb rule, safety first. I am number one, I am number one, only then I can take care of number 2, 3, 4, 5. If I am
right, और ऐसा ना हो कि you know तीन की जान बचाने के तुम भी साथ में हो गए, चारों साथ में गए फिर नीचे।
आ, बस, बस गए। Yeah, so confidence has to be there.
So correct, correct, Confidence, skill and everything, right, सब कुछ होना वो ज़रूरी है उ-, उस सिचुएशन में। सो डिपेंडिंग ऑन आप किस सिचुएशन में आप kind of you know call लेते हो। लाइक जैसे, जैसे आपने बोला कि पंगार चूल्हा पे आपने वो लड़की को के लिए किया, तो आप टीम के लीडर थे, आपके पास वो स्किल था, सब कुछ था।
हाँ, बस, हाँ।
इफ देयर इज समवन जिसके पास स्किल नहीं है और वो बीच में ऐसे गिर रहा है, वो भी जा रहा है, दो जन साथ में जा रहा है, फिर टीम लीडर पे कितना ज़्यादा प्रेशर आ जाता है। तो समथिंग जो मैंने एवरेस्ट में सीखा है इसके, जब भी आप किसी टीम के पार्ट होते हो तो इंश्योर करो कि आप रिलायबल माउंटेनियर हो, आप अच्छे माउंटेनियर हो और आप टीम के लिए लायबिलिटी नहीं हो। ये बहुत ज़रूरी है ये माइंडसेट के साथ जाना, क्योंकि कितने लोग आते हैं जिनको बेसिक चीज़ें भी नहीं आती, अपने जूते पहनने नहीं आते, अपने ग्लव्स पहनने नहीं आता, अपना बैकपैक पहनने नहीं आता, ये भी नहीं पता है कि लेफ्ट और राइट क्रैम्पॉन डिफरेंट है। इमेजिन करो अगर तुम ऐसे लोग आ रहे हैं जिनको इतना बेसिक भी नहीं पता है। So that is not a smart way of, uh, you know doing anything in life. किसी भी फील्ड में जाओ, प्लीज़ तैयारी करके जाओ, अच्छे से तैयारी करके।
स्पेशली अगर वो फील्ड adventure स्पोर्ट्स की फील्ड हो। आई इनिशियली थॉट कि इस पॉडकास्ट में हम बहुत सारी चीज़ों की बातें करेंगे, बट I like कि ये पॉडकास्ट की थीम डेथ और नियर डेथ एक्सपीरियंसेस बन गई। Uh, ये पॉडकास्ट एंड कर देते with one signing off note from both of you. Uh, अगर मैं आपसे कहूँ कि डेथ को दो या तीन सेंटेंस में समझा दो according to what you have seen, आपने भी बहुत सारी डेड बॉडीज देखी है एवरेस्ट पर, आपने कितने सारे लोगों की जान बचाई है as a rescue mission operator, तो what have you learned about death in three sentences?
Three sentences, uh, three sentences always difficult, but मैं काइंड ऑफ, uh, मेरा, uh, व्यू पॉइंट बताऊंगा, और आई थिंक ये मैंने व्यू पॉइंट आपको पहले भी बताया है बहुत बार। Uh, आई थिंक डेथ एक रियलिटी है लाइफ का, and it is the absolute of life. Every person who gets born is going to die, end of story. वो होने ही वाला है हमारे साथ। कोई, there is no technology, there is nothing in this world that is going to save you from death. Yes, people are chasing those technologies, uh, anti-aging and you know सब कर रहे, but accept that death is reality, but doesn't mean that you should not be pursuing your dreams and passions. क्योंकि काफ़ी लोग बोलते हैं अरे यार मैं एवरेस्ट पे मर जाऊंगा, मुझे कुछ हो जाएगा, या फिर मैं इस adventure में गया, या फिर मैं बंजी जंपिंग करने गया, या मैं ये, चलो ये तो मैं एकदम ट्रिवियल एग्जांपल से ले रहा हूँ, पर मैं बोल रहा हूँ something more serious. If you are going to become an, uh, mountaineer or a rock climber or get into like, you know, rescue and all of these things, death reality है, I understand, and there is a lot of risk involved, I understand, but that should not stop you from pursuing that, is how I think about death. Uh, and I think again, the एक सबसे मेन चीज़ करनी ज़रूरी है is that 500% एफर्ट डालो जो भी चीज़ कर रहे हो उसमें, because then you will be respecting life and respecting death both. I think ये, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट। लोग तैयारी, लोग हमेशा शॉर्टकट ढूंढ रहे हैं। प्लीज़ शॉर्टकट मत ढूंढो, क्योंकि शॉर्टकट का end is death most of the time. तो बेटर शॉर्टकट मत लो, तैयारी करो, अच्छे से तैयारी करो, and, uh, you will stay alive for many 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 years, have many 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 good mountain climbing experiences, great stories you, that you will tell your <laughs> grandkids and their kids and everyone. And I think, you know, एक, uh, काफ़ी लोग बोलते हैं, tons of people write to me every single day, मुझे एवरेस्ट चढ़ना है। एंड कॉन्वर्सेशन के दौरान मुझे एक चीज़ बहुत, you know, खटकती है कि वो लोग मुझे बोलते हैं कि मैं एवरेस्ट के लिए मरने को तैयार हूँ। अगर आप इस एटीट्यूड के साथ आओगे ना तो आप 100% एवरेस्ट के लिए मरोगे, ठीक है। एंड एक कॉन्सेप्ट बोलते हैं, a view to die for. मेरा एटीट्यूड है a view to live for, ठीक है। इस एटीट्यूड के साथ मत जाओगे डाई फॉर, ओ मैं टॉप पे पहुंचा, मेरी ज़िंदगी सफल हो गई। अरे भाई नीचे आओ। ट्रू हैप्पीनेस इज जब भी तुम उस हैप्पीनेस को अपने फैमिली के साथ शेयर करोगे, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करोगे, तभी वो एक हैप्पीनेस मिलेगी। बचोगे नहीं तो किसके साथ शेयर करोगे वो happiness? That's how I think about kind of death. It's a reality, but don't let it stop you from pursuing your dreams और living your life normally and enjoying your life to the fullest. That's how you should consider death.
Along the same lines, मतलब डेथ से लोग ना फेयर करते हैं वो कि ऑब्वियस है कि मतलब डेथ हो गया उसके बाद पता नहीं क्या होता है, कुछ होता होगा। लेकिन एक चीज़ है कि यार आप डेथ से इतना फेयर कर रहे हो कि अगर मैं 2015 में 14-15 में वो जॉब नहीं छोड़ता तो I think ये तो बॉडी रहती, मैं तो die, I would have died, the soul would have died, और बस जी रहा होता, मतलब फॉर माय पेरेंट्स में भी, for my wife, for my kids, वो ज़िंदगी चल रही होती, बट जी नहीं रहा होता, that अलाइव मूवमेंट नहीं आता। तो अभी उसके बाद से जब से डिसीजन लिया है कि I will venture into the outdoors, live, may create it in my own ways, तो डेथ का इतने क्लोज से देखने के बाद तो एक चीज़ है कि I have kind of consumed, और वो कंज्यूम कर लिया तो फिर life is life is left, only life is left, every day is a good day. आप इंटेंसली हर छोटी छोटी चीज़ें फील करते हो, इमोशंस अच्छे से फील करते हो। आप कोई काम है जो पेंडिंग है उसको करते हो यार, या तो ये पेंडिंग इसलिए क्योंकि मेरा इसमें मन नहीं है, और अगर मन है तो इसको मैं कर दूंगा। तो ये थोड़ा क्लैरिटी तो आ, आ जाता है। मतलब डेथ से फेयर करने का ज़रूरत नहीं है उसको ना, वो कंज्यूम कर लो यार उसको, मतलब वो तो आना ही है ना। अब जैसे कुछ लोगों के पास स्लोली स्लोली आ रहा है, slowly slowly something is getting lost, something is getting lost, मतलब आ तो हम सभी को रहा है, every day we are eventually going towards that only, we have come to this earth, तो जाना तो है ही, है ना। लेकिन जो वो टाइम है उसको थोड़ा ब्यूटीफुल बना के चलते हैं। तो कि ना मतलब आ, देखो वो तो आना ही, जिस दिन I have come I will go. तो now my mindset is कि यार मतलब this is happened over the period of time कि जब लोगों ने मुझसे क्वेश्चन पूछा है कि यार ये क्यों करते हो, मतलब ऐसे क्यों करते हो, ये वहाँ पे आप जा रहे हो तो वहाँ पे तो रिस्क ज़्यादा इन्वॉल्व है। तो मैं, मेरे पास आंसर नहीं था इस चीज़ का पहले, इनिशियली आंसर नहीं था। तो मैं यार सोचता था कि अब जब मैं इतने टाइम विल्डरनेस में रहने के बाद एकदम से जब शहर में आता हूँ और मुझे रोड क्रॉस करना होता है तो फर्स्ट टू डेज जैसे मैं एयरपोर्ट से बाहर निकल रहा हूँ, फर्स्ट टू डेज मुझे लगता है कि यार अभी ये एक तो चलाते ऐसे हैं कि मतलब उटपटांग ही चला रहे हैं लोग, तो लगता है कि यार कभी करूँ ना करूँ ये उड़ा देगा, तो मतलब वहीं पे भी आ सकती है ना अगर आना है तो, वो तो वो अगर कहीं भी आ सकता है, वो, वो आदमी ने अगर मुझे ठोकना है तो हिल काम ब्लडी फुटपाथ में आके मुझे उड़ा के लेके जाएगा, कुछ भी उसका दिमाग खराब है, कुछ भी कर सकता है। तो if it has come it will come. तो मैंने वो कंज्यूम कर लिया है, अब तो भाई मैंने ढंग से जी लिया, जितना जी लिया है बढ़िया जिया हूँ, तो आ रहे तो आ जा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, तो या that is it.
Beautiful. I have absorbed some notes about death from this podcast. Thank you to my two brothers. आप दोनों के हैंडल्स नीचे लिंक कर दूंगा, प्लीज़ चेकआउट कीजिए। और जो पॉडकास्ट हमने कुंतल भैया के साथ किए, देवांग भैया के साथ किए, वो प्लीज़ देख लीजिए। These are two repeat guests on the show constantly. और आई होप कि you enjoyed this episode of TRS Hindi. Thank you guys.
Thank you, thank you so much.
तो ये था हमारा Himalayan special episode of the Ranveer show. हमने इन दोनों इंसानों के साथ सोलो एपिसोड्स कर लिए हैं, आप प्लीज़ उन्हें जाके सुन लीजिए अगर आपने अब तक नहीं सुने हैं तो। बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इनके पर्सपेक्टिव्स की वजह से, जिस तरह से मैंने इनके पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा कुछ सीखा है। इन दोनों इंसानों ने पाँच दस सालों में जितना भी देखा है, मैंने ट्राई किया कि इन पॉडकास्ट में हम उस इन्फॉर्मेशन को कंडेंस करके आपके सामने पेश करें, आपके सामने इनके पर्सपेक्टिव्स लाए और इनके थ्रू आपको इंस्पिरेशन दिलवाए, आपको ब्रेवरी, वीरता दिलवाए। आई होप आपने इस एपिसोड को एंजॉय किया। इस एपिसोड को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, इस एपिसोड को लाइक कीजिए और until next time on the Ranveer show Hindi, thank you.